जैन साथियों, देश के नौजवानों के सामने इस वक्त सबसे बड़ा संकट बेरोजगारी का है। हिंदुस्तान के हर हिस्से में बेरोजगारी एक बहुत बड़े संकट के रूप में नौजवानों के सामने खड़ी है। वो चाहे उत्तर प्रदेश हो, वो चाहे बिहार हो, वो चाहे देश का कोई भी हिस्सा हो। लेकिन आज बेरोजगारी से लड़ने के बजाय झूठे वादे किए जाते हैं। नौजवानों को छला जाता है, नौजवानों को धोखे दिए जाते हैं, उनको रोजगार नहीं मिलता, नौकरियाँ निकाल ली जाती हैं और उसके नाम पर 2000 3000 रुपए एक एग्जाम देने का खर्च होता है बच्चों का। वो परीक्षाएँ देते हैं, पास भी होते हैं, कोर्ट का स्टे हो जाता है। वो कहते हैं हमें नौकरियाँ चाहिए तो उनको लाठियाँ मिलती हैं, एफआईआर होती है उनके खिलाफ, राष्ट्रद्रोह के मुकदमे लिखे जाते हैं। और ऐसे दृश्य एक नहीं अनेक हमने देखे हैं। हमने देखा है उत्तर प्रदेश में नौजवानों को लखनऊ में दौड़ा दौड़ा कर पीटते हुए। हमने देखा है प्रयागराज के हॉस्टल में घरों में घुसकर नौजवानों को पीटा गया, बुरी तरीके से मारा गया। हमने देखा उत्तर प्रदेश में सुहागिन महिलाओं ने सिर मुड़वाकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। अगर हम पंजाब की बात करें, पंजाब में वो दृश्य हमें दुख भी पहुंचाते हैं, दिल को दहला देते हैं। कितनी बार नौजवानों को बर्बरता पूर्वक सड़कों पर दौड़ा दौड़ा के लाठियों से पीटा गया। वो जब नौकरी मांगने के लिए निकले, वो जब रोजगार मांगने के लिए निकले, उन्होंने जब कहा कि हमें हमारे हाथ को काम दीजिए, नौकरियाँ दीजिए, लेकिन पंजाब की सरकारों ने ड्रग्स दिया, नौजवानों की जवानी को बर्बाद किया, उनको नशे की आग में झोंकने का काम किया, नौकरियाँ नहीं दी, उनको तरक्की नहीं दी, उनको विकास नहीं दिया। आज बड़ी प्रसन्नता है कि पंजाब में एक ऐसी सरकार आई, आम आदमी पार्टी की सरकार, जिस सरकार ने अपनी पहली कैबिनेट में वहाँ के मुख्यमंत्री भगवंत मान जी ने पच्चीस हजार नौकरियाँ नौजवानों को देने का फैसला लिया है। यह बहुत बड़ी बात है कि अपनी पहली कैबिनेट में सरकार की जो जिम्मेदारी निभाने के लिए कैबिनेट बनाएगी, वो अपनी पहली कैबिनेट करती है वो सरकार, वो आम आदमी पार्टी की सरकार, और वो पहला फैसला लेती है पच्चीस हजार नौकरियाँ देने का। इसके पहले एक फैसला हुआ तेईस मार्च को शहीद आजम भगत सिंह के शहादत दिवस पर एंटी करप्शन की हेल्पलाइन शुरू करने का। आज पंजाब से तमाम वीडियोज आ रहे हैं, ऑडियोज आ रहे हैं, लोग बता रहे हैं कि कैसे तहसीलों में अब तहसीलदार उनसे रजिस्ट्री के पैसे नहीं मांगते, थानों में उनसे रिश्वत नहीं ली जाती, रेता चोरी बंद हो गई, आज पंजाब के अस्पतालों में डॉक्टर सही समय पे पहुँचने लगे, काम करने लगे। ये निजाम बदलने का फर्क है, ये एक नई सरकार आने का फर्क है, ये आम आदमी पार्टी की सरकार आने का फर्क है। और अरविंद केजरीवाल जी बार बार कहते हैं, अगर नेताओं की नीयत साफ है तो ईमानदारी से वो जनता के लिए अनेक काम कर सकते हैं। कोई भी काम किसी सरकार के लिए नामुमकिन नहीं है। अरविंद केजरीवाल जी ने भ्रष्टाचार मुक्त भारत बनाने का सपना देखा। अन्ना हजारे जी का आंदोलन पूरे देश में विस्तार हुआ उसका, और आज पंजाब की सरकार उन वादों, उन इरादों के साथ काम कर रही है। मैं ढेर सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूं भगवंत मान जी को कि आपने पहली कैबिनेट में इतना बड़ा फैसला लिया। और यह भी याद दिलाना चाहता हूं इस देश के नौजवानों को, खासतौर से हमारे उत्तर प्रदेश के नौजवानों को, कि आपको एक सरकार ने 2014 में दो करोड़ नौकरियां प्रति वर्ष देने का वादा किया था। आपको याद है या भूल गए आप? आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आपसे वादा किया था। दो करोड़ नौकरियां देना तो दूर की बात है, आपकी नौकरियां जो थी भी वो भी छीन लिया गया। आपका जो छोटा मोटा रोजगार था भी वो भी छीन लिया गया। तो इसलिए मैं अपील करना चाहता हूं इस देश के नौजवानों से, एक बड़े परिवर्तन के साथ जुड़िए, आम आदमी पार्टी के साथ जुड़िए, अरविंद केजरीवाल जी के साथ जुड़िए। आइए मिलकर देश के हर हिस्से में झाड़ू चलाते हैं, राजनीति की गंदगी को साफ करते हैं और अपनी सरकार बनाते हैं, एक ऐसी सरकार जो आपकी नौकरी के लिए काम करे, भ्रष्टाचार मुक्ति के लिए काम करे, जो आपकी जिंदगी में बदलाव के लिए काम करे, जो शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी के लिए काम करे, जो एक बड़ा परिवर्तन आपके जीवन में लेके आए और हिंदुस्तान को खुशहाल बनाए। उत्तर प्रदेश के नौजवानों से भी मेरी अपील है, ज्यादा से ज्यादा संख्या में आम आदमी पार्टी से जुड़िए। जय हिंद, इंकलाब जिंदाबाद।